नमस्कार, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है। आज यानी, गुरुवार को हमें एक बार फिर हाजर हैं, अलग-अलग राशियों का हाल लेकर। आज कैसी रहेगी ग्रहों की चाल, और किस बात का रखना होगा आपको खयाल। कैसे रहेंगे आपके रिष्टे और कौन सा रंग करेगा कमाल, ये सब जानेंगे आज के शो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का राशिफल। सबसे पहले चलते हैं मेश राशी की तरफ। मेश राशी वालों को आज आर्थिक लाब मिलेगा। आज आप करिया और व्यापार में अच्छा प्रदर्शन करेंगे और आपको परिवार वालों का साथ मिलेगा। आज आपको आकर्शक प्रस्ताव मिल सकते हैं। शुप फल पाने के लिए आज आज आप महालक्षमी जी की पूजा करें। तीन और नौ अंक आपके लिए लखी रहेंगे। गेरुआ रंग आपके लिए शुप हो सकता है। अब बढ़ते हैं व्रिश राशी की ओर। व्रिश राशी वालों को आज बढ़ों का साथ और समर्थन मिलेगा। आज आप सभी से तालमेल बनाए रिखेंगे और आपको कारोबार में भी सफलता मिलेगी। इस राशी वाले लोगों के पद में भी व्रिद्धी हो सकती है। आज आप सभी का भरोसा जीतेंगे। शुप पल पाने के लिए आज आप फीली वस्तों का दान करें। तीन और छे नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। सनरा इस कलर आपके लिए लखी होगा। व्रिश के बाद बारी है मिथुन राशी की। आज मिथुन राशी वालों के प्रें संबंद सबरेंगे। आज आप सकारात्मत परिस्थितियों का लाब उठाएंगे और आपका आर्थिक पक्ष भी बहतर बना रहेगा। इस राशी वाले लोग आज लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं। आज आपका आत्म विश्वास भी उचा रहेगा। तीन और पांच अंक आपके लिए लखी रहेंगे। पाइनेपल कलर आपके लिए शुप हो सकता है। मिथुन के बाद करक राशी की चर्चा करेंगे। करक राशी वाले आज परिवार वालों से सलाह लेंगे। आपके लिए सलाह है कि आप महत्वपूर्ण कारियों में धैर्य बढ़ाएं। इस राशी वाले लोगों को करीबियों का सहयोग मिलेगा। आज आप लेंडेन में साबधानी रखेंगे। दो और तीन नमबर आपके लिए शुप रहेंगे। ब्राउन कलर आपके लिए लखी होगा। अब नमबर है सिंग राशी का। आज सिंग राशी वालों के नेतरित्वक शमता में बड़ोतरी होगी। आज दोस्तों के साथ आपके रिष्टे मसबूत होंगे और आपके दामपते जीवन में भी शुप ता आएगी। इस राशी वाले लोगों की परिवार वालों से करीबी बड़ेगी। आज आपको कोई बड़ी उप्लब्दी मिल सकती है। एक, तीन और नौ अंकाप के लिए लखी रहेंगे। गोल्डन कलर आपके लिए शुप हो सकता है। अब कन्या राशी की चर्चा करेंगे। कन्या राशी वाले आर्थिक मामलों पर नियंत्रन बढ़ाएंगे। आपके लिए सला है कि आप अपरिचित लोगों से सावधान रहें और उधार के लेंदें से बचें। इस राशी वाले लोग आज सभी नीती नियमों का पालन करेंगे। आज आप समाद सेवा से जुड़े कारियों में रुची रखेंगे। तीन और पांच नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। एपल ग्रीन कलर आपके लिए लखी होगा। अब तुला राशी की बात करते हैं। तुला राशी वाले आज दोस्तों के संग यादगार पल बिताएंगे। आज आप रचनात मकारियों से जुड़ेंगे और आपका रुटीन भी सवरेगा। इस राशी वाले लोग आज कहीं घूमने जा सकते हैं। आज आपके रिष्टों में भी मजबूती आएगी। तीन और छे हनकाप के लिए लखी रहेंगे। लेमन कलर आपके लिए शुप हो सकता है। अब बारी है व्रिष्चिक राशी की। व्रिष्चिक राशी वाले आज भावुकता पर नियंत्रन बनाए रखेंगे। आज आपके संसाधनों में वृद्धी होगी और आपको आकरशक प्रस्ताव मिलेंगे। इस राशी वाले लोग आज अपने अनुभवों का लाब उठाएंगे। आज आप व्यक्तिगत विशेयों पर भी फोकस बढ़ाएंगे। तीन और नौ नंबर आपके लिए शुप रहेंगे। सिंदूरी रंग आपके लिए लखी होगा। अब चलते हैं धनू राशी की तरफ। धनू राशी वालों के रिष्टों में मजबूती आएगी। आज आपको शुप सूचनाएं मिलेंगी और आपके व्यापार में भी बढ़ोतरी होगी। इस राशी वाले लोगों को आज करीबियों का सहयोग मिलेगा। आपके लिए सला है कि आप सेहत की नियमित जाज कराएं। तीन और नौ अनकाप के लिए लखी रहेंगे। रेद कलर आपके लिए शुप हो सकता है। धनू के बाद बढ़ते हैं मकर राशी की तरफ। मकर राशी वाले आज अपने व्यवहार से सबका मन जीतेंगे। आज आप परिवार वालों के संग अच्छा वक्त बिताएंगे और आपके घर परिवार में भी खुशाली आएगी। इस राशी वालों के मान सम्मान में भी वृद्धी होगी। आज आप बैंकिंग से जुड़े कारियों में रुची रखेंगे। आथ और 9 नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। रस्ट कलर आपके लिए लखी होगा। अब बारी है कुम राशी की। कुम राशी वाले आज करीबियों का भरोसा जीतेंगे। आज आपको शुब प्रस्ताव मिलेंगे और आप अपनी भावनाओं पर भी नियंत्रन बढ़ाएंगे। इस राशी वाले लोग आज अपनी वानी और व्यवहार से आकरशक बने रहेंगे। आज आपके संपर्क का दाइरा भी बढ़ा होगा। तीन और नौ अंक आपके लिए लखी रहेंगे। फिरुजी रंग आपके लिए शुब होगा। आखिर में मीन राशी की चर्चा करेंगे। मीन राशी वाले लेंदेन में स्मार्टनेस बढ़ाएंगे। आज आप खर्च और निवेश पर नियंत्रन रिखेंगे और सभी नीती नियमों का पालन करेंगे। इस राशी वाले लोगों को आज कोई जरूरी सूचना मिल सकती है। आज आप दोस्तों के संग कही घूमने जा सकते हैं। 3, 6 और 9 नंबर आपके लिए शुब रहेंगे। चंदन जैसा रंग आपके लिए लगी हो सकता है। आज के एपिसोड में सिर्फ इतना ही, हम आपसे फिर मिलेंगे और अलग-अलग राशियों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तब तक आप बने रहें। आज तक AI के साथ आपका दिन शुब हो।